लखनऊ से बड़ी खबर है, सपा पिछड़ा वर्ग सम्मेलन करेगी। अगस्त क्रांति दिवस से सम्मेलन की शुरुआत की जाएगी। 9 अगस्त को कानपुर नगर में सम्मेलन किया जाएगा। 10 अगस्त को फूलन देवी के गांव में यह सम्मेलन किया जाएगा और 11 अगस्त को झांसी, 12 अगस्त को महोबा में पिछड़ा वर्ग सम्मेलन किया जाएगा। 13 अगस्त को हमीरपुर, 14 अगस्त को कानपुर देहात में आयोजन किया जाएगा। 15 अगस्त को फतेहपुर में पिछड़ा वर्ग सम्मेलन का समापन होगा। यानी कि तारीखें भी तय है, जगह भी तय है और samajwadi party अब पिछड़ा वर्ग सम्मेलन करने जा रही है। कई जिलों में इस तरह के सम्मेलन किए जाएंगे। लखनऊ में samajwadi party कार्यालय में उसकी सहयोगी पार्टी महान दल का कार्यकर्ता सम्मेलन हुआ। इसमें एसपी अध्यक्ष akhilesh yadav भी शामिल हुए। akhilesh yadav ने कहा कि अब केशव असली हमारे पास हैं। जातिगत जनगणना पर बोलते हुए अखिलेश ने कहा कि पहले कांग्रेस ने जनगणना नहीं की और अब बीजेपी भी नहीं करेगी। सपा की सरकार बनी तो हम खुद करेंगे जनगणना। कोरोना काल में हमारे दिए गए लैपटॉप और मोबाइल काम आए। बीजेपी ने अपने घोषणा पत्र का पहला पन्ना नहीं पढ़ा है। किसानों की आमदनी दोगुनी की बात की थी, सरकार बताए किस फसल का दोगुना दाम मिला। बीजेपी के लोग 400 सीट के मेरे दावे से घबरा गए हैं। महाभारत और रामायण में महिलाओं का अपमान करने वालों को सबक सिखाया गया था, अब इनको सिखाएंगे। अखिलेश ने सीएम योगी पर भी वार किया और कहा कि योगी वो होता है जो दूसरों के दुख को अपना दुख समझता है।
वाले समय में आपका सहयोग और समर्थन इसी तरह मिलेगा तो samajwadi party और आपकी मिलकर के सबसे बहुमत की सरकार बनेगी। अभी तक तो हम 350 बोलते थे सीट, 350 सीटें बोल रहा था मैं, लेकिन जैसे ही हमारा और आपका कार्यक्रम तय हो गया, मैं 350 नहीं और लोगों से बातचीत हो गई, हमने 400 का फासला तय करा दिया।